तो दोस्तों 1 अप्रैल 2022 से आपके लिए ई इनवाइजिंग मैंडेटरी हो सकती है अगर आप इस कैटेगरी के अंडर आते हैं। तो 24 फरवरी 2022 को जीएसटी का एक नया नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसमें कि ये चीज़ क्लियर मेंशन है कि अगर आप इस कैटेगरी के अंडर आते हैं तो आपको 1 अप्रैल 2022 से ई इनवाइजिंग करना मैंडेटरी हो जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वीरेंद्र कुकरेती और स्वागत करता हूं आपका टैली टेक्निकल चैनल पर। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए इसी तरह की नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो दोस्तों 24 फरवरी 2022 को जीएसटी का एक नया नोटिफिकेशन आया है जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं। इस नोटिफिकेशन से ये क्लियर है कि 1 अप्रैल 2022 से ई इनवाइजिंग करना compulsory है, यानी कि मैंडेटरी है। अगर आपकी टर्नओवर 20 करोड़ या 20 करोड़ को क्रॉस कर चुकी है, अब वो जो टर्नओवर है वो आपके इस फाइनेंशियल ईयर की है या लास्ट फाइनेंशियल ईयर की है कि कब की है, तो वो हम आगे अभी समझते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कि सबसे पहले जो ई इनवाइजिंग है वो स्टार्ट किया गया था, जिसकी टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर है उसके लिए ई इनवाइजिंग मैंडेटरी कर दिया गया था। और सेकेंड स्टेप में जिसकी टर्नओवर 50 करोड़ या 50 करोड़ से ऊपर है उसके लिए ई इनवाइजिंग मैंडेटरी हो गया था। और सभी लोग जिनकी टर्नओवर 50 करोड़ से ऊपर है या 50 करोड़ क्रॉस कर चुकी है उन सभी बिजनेसेस के लिए जीएसटी में ई इनवाइजिंग का जनरेशन करना compulsory हो गया था। लेकिन अब एक नया अपडेट आया है 24 फरवरी 2022 के नोटिफिकेशन में कि अगर आपकी टर्नओवर 20 करोड़ या 20 करोड़ से ऊपर है तो आपको ई इनवाइजिंग बनाना या ई इनवाइजिंग जनरेट करना compulsory है। तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा समझते हैं ई इनवाइजिंग प्रोसेस के बारे में कि ये ई इनवाइजिंग है क्या, जो कि ये इतना मैंडेटरी हो चुका है और जो ये इतना इंपॉर्टेंट भी है। तो दोस्तों ई इनवाइजिंग कोई ज़्यादा बड़ा हवा नहीं है, एक सिंपल है, जैसे कि आप अभी इनवाइस बनाते हैं वैसे ही आप इनवाइस बनाते रहेंगे, लेकिन इसमें आपको एक छोटी सी चीज ऐड करनी पड़ेगी। मतलब जो भी इनवाइस आप बनाओगे उसको आपको जीएसटी के पोर्टल में उसकी डिटेल्स अपलोड करनी पड़ेंगी। और जब आप वो डिटेल्स जीएसटी के पोर्टल में अपडेट करेंगे, यानी कि जीएसटी में वो सारी डिटेल्स देंगे कि ये हमारा इनवाइस नंबर है, ये सारी चीज़ें जो भी इनवाइस में होती हैं, तो उसके बाद gst portal से उस इनवाइस नंबर के बिहाफ पे आपको एक क्यूआर कोड यानी कि आईआरएन नंबर आपको जनरेट होके मिलेगा और साथ ही साथ आपको एक एक्नॉलेजमेंट नंबर भी आपको मिलेगा जो कि आपको अपने इनवाइस में प्रिंट करना है। अब यहाँ पे सवाल ये आ जाता है कि ये सारी चीज़ें मैनुअल हो सकती हैं। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें मैनुअल नहीं हो सकती हैं अगर आप अभी मैनुअल इनवाइजिंग कर रहे थे या किसी ऐसे सॉफ्टवेयर का यूज कर रहे थे कि जो कि आपने अपने लिए डेवलप करवाया था, तो उसमें आपको ये चीज देखने को नहीं मिलेगी। बाकी जितने भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर हैं मार्केट में, उन सभी में ई इनवाइजिंग का ऑप्शन अवेलेबल है, क्योंकि जिनकी टर्नओवर 50 करोड़ से ऊपर है वो सारे लोग ई इनवाइजिंग जनरेट करते हैं और सॉफ्टवेयर से ही करते हैं। क्योंकि जब आप ई इनवाइजिंग के लिए रजिस्टर करेंगे तो उसके लिए आपको ई इनवाइजिंग के पोर्टल में रजिस्टर करना पड़ेगा और ई इनवाइजिंग के पोर्टल पे आप मैनुअली ई इनवाइजिंग जनरेट नहीं कर सकते हैं। आपको एपीआई इंटीग्रेशन या फिर आपको जेसोन फाइल का यूज करना पड़ेगा। मतलब वहां पे ऐसा नहीं है जैसे आप ई वे बिल बनाते हैं कि आप ई वे बिल की साइट पे जाएं और वहां पे आप सारी डिटेल्स डालें अपने इनवाइजेस की और, और आपका ई वे बिल जनरेट हो जाए। तो ई इनवाइजिंग के केस में ऐसा नहीं है, आप ई इनवाइजिंग को मैनुअल नहीं बना सकते हैं। आपको या तो किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू, एपीआई इंटीग्रेशन के थ्रू आपका जो इनवाइस है उसमें बार कोड जनरेट करना पड़ेगा, या फिर आपको जेसोन फाइल बनानी पड़ेगी। मतलब ऐसा सॉफ्टवेयर आपके पास होना चाहिए जो कि जेसोन फाइल को क्रिएट करे और उस जेसोन फाइल को आप अपलोड कर सकते हैं ई इनवाइजिंग की वेबसाइट में, जिससे कि आपको ई इनवाइजिंग मिल जाएगा, जिसमें कि आपका बार कोड, आईआरएन नंबर और एक्नॉलेजमेंट नंबर प्रिंटेड रहेगा। तो अगर आपकी टर्नओवर 20 करोड़ या 20 करोड़ को क्रॉस कर चुकी है तो आपका जो भी इनवाइस बनेगा 1 अप्रैल 2022 से, तो उसमें आपको ये क्यूआर कोड, ये यानी कि आईआरएन नंबर और एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको प्रिंट करके देना पड़ेगा, जो कि बहुत ही मैंडेटरी हो जाएगा। बगैर उसके आपका जो इनवाइस है वो वैलिड नहीं रहेगा। तो बात करते हैं टर्नओवर की कि टर्नओवर कैसे काउंट करनी है, मतलब कि किसको ये एप्लीकेबल होगा, कौन सी टर्नओवर काउंट होगी। तो जब से जीएसटी आया है तब से लेके अभी तक जो एग्रीगेटेड जो आपकी टर्नओवर है अगर 20 करोड़ को क्रॉस कर चुकी है तो आपको 1 अप्रैल 2022 से ई इनवाइजिंग जनरेट करना मैंडेटरी है। तो आप बिल्कुल सावधान हो जाइए। अगर आप इनवाइजिंग में ज़्यादा उलटफेर करते हैं, मतलब ज़्यादा इनवाइजेस को डिलीट करते हैं या ज़्यादा इनवाइजेस में अल्टरेशन आपकी होती है या फिर आप और कुछ करते हैं, तो आप बिल्कुल सावधान हो जाइए, ये काम आप अब नहीं कर पाएंगे। तो अगर आपका एक बारी ई इनवाइजिंग जनरेट हो गया तो इसका मतलब है कि जो आपकी इनवाइस की पूरी डिटेल है वो जीएसटी डिपार्टमेंट के पास जा चुकी है। अब आपने अगर उसको कैंसिल करना है या आ, सबसे पहले तो आप उसमें कुछ मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं, और अगर आपने कुछ मॉडिफाई भी करना है तो उसके लिए आपको वो इनवाइस प्रॉपरली कैंसिल करना पड़ेगा। वहां पे रीजन आपको देना पड़ेगा कि क्यों हम इसको कैंसिल कर रहे हैं, और उसके बाद आपको नया इनवाइस जनरेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि आपने उस इनवाइस को डिलीट कर दिया, आप उसको कैंसिल कर सकते हैं, डिलीट का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। और जो इनवाइस आप डिलीट करेंगे उसकी सारी डिटेल्स जीएसटी डिपार्टमेंट के पास होंगी। साथ ही साथ जो आपका ई वे बिल है वो भी आपका जनरेट हो जाएगा। तो इसके लिए जो डिटेल वीडियो है कि टैली कि टैली सॉफ्टवेयर में इसको कैसे मेंटेन करना है वो वैसे तो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे पहले ही अपलोड कर दिया है जब ये मैंडेटरी हुआ था 100 करोड़ और 50 करोड़ के बिजनेसेस के लिए, लेकिन दोबारा से मैं आपके लिए और भी डिटेल में वीडियो लेके आऊंगा कि टैली से आप कैसे ई इनवाइसिंग को जनरेट करेंगे, तो पूरी सेटिंग मैं आपके लिए लेके आऊंगा। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि आपको जैसे ही मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपके लिए जो ये वीडियो है काफी इंफॉर्मेटिव रही होगी। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।